गाईज वन प्लस इंडियन मार्केट में अपनी नोड स्रीज के अंदर वन प्लस नोड 3 स्मार्टफोन को काफी जल लॉंच करने वाला है और ये ओफिशली भी कन्फर्म हो गया है विकोज इस स्मार्टफोन का स्पोर्ट पेज अव इंडिया में लाइव हो चुका है इस वीडियो में वन प्लस नोड 3 स्मार्टफोन की लॉंचिंग प्राइस के उपर डिसकस करने वाले हैं और इस बार वन प्लस नोड 3 स्मार्टफोन में स्पेसिकेशन भी काफी बढ़िया मिलेंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाईज बट मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना विकोज इस चैनल पर मैं ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ फ़स्ट फोल स्मार्टफोन की डिजाइन और बिल्ड कॉलिटी से स्टार करते हैं तो वन प्लस नोट 3 स्मार्टफोन इस बार कंप्लेटली एक रिफेश डिजाइन के साथ आने वाला है और स्मार्टफोन में आपको मेटल फ्रेम ग्लास बेक भी देहने को मिल सकता है तो डिफिनेटली स्मार्टफोन की बिल्ड कॉल्टी भी काफी सॉलिड मिलेगी Now display design structure की बात करें तो OnePlus Note 3 smartphone में आपको एक HDR10 Plus certified display का sport मिलने वाला है It's officially confirmed and may be यहाँ पर आपको 6.7 inches full HD plus 10 bit flat super AMLA display का sport दिया जाएगा और इस smartphone में guys 120 Hz की screen refresh rate का sport भी मिलने वाला है And Note 3 smartphone OnePlus Note series का पहला device होगा जहाँ पर fans 120 Hz की higher screen refresh rate मिलेगी बाकी OnePlus का smartphone है तो definitely under display fingerprint scanner भी दिया जाएगा Next performance भी smartphone में काफी ज़्यदा upgrade हो सकती है Because पहले ये link निकल कर आये थे कि OnePlus Note 3 smartphone MediaTek Democity 8100 processor के साथ आने वाला है But guys latest leaks के according OnePlus Note 3 smartphone में आपको MediaTek Democity 8200 वाला mid-range flagship silicon दिया जाएगा If any case Democity 8200 processor smartphone में मिलता है तो यहाँ पर आपको LPDDR5 RAM और UFS 3.1 stories का भी sport मिलेगा बाकि OnePlus Note 3 smartphone out-of-the-box Android 13 based Oxygen OS 13 custom skin पर आने वाला है And Oxygen OS 13 software experience के मामले में काफी ज़्यदा better UI रहती है तो यहाँ पर software experience डेफिनेटली काफी cool रहने वाला है इसके अलवा का इस camera setup भी OnePlus Note 3 smartphone में upgrade हो सकता है Not in megapixel, I mean Note 3 smartphone में 50 plus 8 plus 2 megapixel का triple camera setup मिलेगा लेकिन इस बार sensor different होने वाले हैं Note 3 smartphone में Sony IMX A66 primary sensor मिल सकता है जो की optical image stabilization के साथ आता है इन चोट आपको OnePlus Note 3 smartphone में as always cameras काफी better मिलने वाले हैं Last battle life and charging capacity की तरफ आते हैं तो OnePlus Note 3 smartphone में यह वाला part भी upgrade किया जाएगा और यहाँ पर 5000 ms की बड़ी battery मिलेगी और smartphone को charge करने के लिए I think इस बार आपको 100W far charging का sport भी मिलने वाला है बाकि कुछ अदर features की बात करें तो OnePlus Note 3 smartphone में dual stereo speakers दिया जाएंगे और यहाँ पर better haptic experience के लिए X axis linear motor भी होने वाली है बाकि alerts lighter blood version 5.3 Wi-Fi 7 का भी sport मिल सकता है finally launching के बारे में discuss करें तो as I said before OnePlus Note 3 smartphone का sport page live हो गया है और जब भी कोई smartphone का sport page live होता है तो एक से दो मेनों के अंदर smartphone भी launch हो जाता है that means इंडिया में आपको OnePlus Note 3 smartphone की launching January या फिर February start तक देखने को मिल सकती है इसके लावा काई इंडियर मार्केट में इस बार OnePlus Note 3 smartphone की price अबो 30,000 मिलने वाली है और इस smartphone का base variant आपको इंडिया के अंदर 32,999 रुपीज के अराउंड मिल सकता है that's all guys ये कुछ information थी OnePlus Note 3 smartphone के regarding so I hope आपको आज का वीडियो पसंदाया होगा पसंदाये तो लाइक करना अपने दोस्तों के साथ सेयर करना और डेली ऐसे ही टेक रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो